नमस्ते मित्रों, एक्सेलेंस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हर खबर सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सभी के साथ शेयर करें। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि GDS Cycle 5 में cutoff कितना जाने वाला है, मिनिमम कितने परसेंट मार्क्स आपका टेंथ का क्लास में रहने पर आपका GDS Cycle 5 में सिलेक्शन होने वाला है, ये सब सवाल का जवाब अगर आप पाने चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें तो आपको सब कुछ समझ आएगा। तो cutoff कितना जाएगा इसके लिए हमको पहले ईयर का मतलब कि GDS ऑनलाइन एंगेजमेंट का साइकिल 4 का एक लिस्ट देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये यूपी का मतलब कि उत्तर प्रदेश सर्कल का लिस्ट 6 है और ये साइकिल 4 का है। तो देखते हैं कि GDS Cycle 4 में लिस्ट 6 में उत्तर प्रदेश सर्कल में जो जो कैंडिडेट सिलेक्टेड हुए थे उनका टेंथ में क्या नंबर्स था और उनका कम्युनिटी क्या था। तो सबसे पहले आप देखें, इधर देखें, इधर लिखा हुआ है कैंडिडेट्स का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, पोस्ट कम्युनिटी मतलब कि उसका कास्ट क्या है, ये इधर लिखा है उसका कास्ट क्या है, ये है कैंडिडेट का कम्युनिटी मतलब कि कैंडिडेट का कास्ट क्या है वो इधर लिखा है, और जो vacancy निकला हुआ था जिस पोस्ट का उस पोस्ट का कास्ट क्या है वो इधर लिखा है। ये है पोस्ट कम्युनिटी और ये है कैंडिडेट कम्युनिटी, ठीक है। और इधर लिखा है परसेंट ऑफ मार्क्स ऑब्टेन्ड मतलब कि उनका टेंथ में क्या मार्क्स था। तो इधर देखिए दोस्तों 98.5% OBC का, ठीक है। और एक देखते हैं OBC का 97.3, SC का थोड़ा कम है 96.4, OBC का 97.33 और ur का देखे दोस्तों 97.6 मतलब कि बहुत ही हाई है। तो इधर आप अगर देखें नीचे भी देखें तो देखेंगे EWS 95 मतलब कि ur कैटेगरी से जो ur EWS में बिलोंग करते हैं उसका cutoff थोड़ा कम जाता है, और SC ST का cutoff सबसे ज़्यादा कम जाता है। इधर देखें जहाँ पर OBC का 95, 97 में हुआ था और इधर देखिए 98.33 में भी हुआ था, लेकिन उधर SC का 90% से ही हो गया। EWS का भी 95% है इधर पर। तो आप गूगल से ये शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का लिस्ट डाउनलोड करके देख सकते हैं। इधर देखिए दोस्तों कि इस कुछ साल में GDS का cutoff बहुत ही हाई जा रहा है।
और SC ST का cutoff थोड़ा कम जाता है, लेकिन ur और जो OBC होता है उनका cutoff थोड़ा बहुत ज़्यादा जाता है। इधर देखिए SC का 90.5% हो गया, ठीक है। St का देखिए कम है 93.1%। तो दोस्तों ये सब कैलकुलेट करके एक्सपीरियंस के हिसाब से एक cutoff लिस्ट तैयार किया गया है। तो देखते हैं वो cutoff लिस्ट क्या है। ये देखिए दोस्तों, ये cutoff का लिस्ट, और ख़ास बात ये नॉट official है, मतलब कि ये official लिस्ट नहीं है। ये प्रीवियस ईयर का जो साइकिल थ्री साइकिल फोर का शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का जो लिस्ट निकलता था उसको देखकर बनाया गया है और ये अंदाज़ा लगाया गया है कि इस बार साइकिल फाइव में cutoff किया जाने का चांस ज़्यादा है। तो इधर देखिए GDS recruitment cut off 2023, मतलब कि ये साइकिल फाइव का cutoff का लिस्ट है। तो इधर देखिए UR greater than 94 to 95 percent, मतलब अगर आप ur कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका 94 या 95 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स है तो आपका सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा है। और अगर OBC से आप बिलोंग करते हैं तो ग्रेटर देन 92 टू 93 परसेंट, मतलब कि ur से OBC का थोड़ा कम है। और इधर देखिए SC, मतलब कि जो शेड्यूल्ड कास्ट होता है उनका तो और भी बहुत कम है, ग्रेटर देन 88 टू 91 परसेंट। और ST का देखिए उसका थोड़ा बहुत कम है कि ग्रेटर देन 87 टू 90 परसेंट। तो दोस्तों आप, आप सबके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि इतना cutoff ज़्यादा क्यों है। तो दोस्तों ऐसा कुछ बात नहीं है, cutoff कम भी हो सकता है। अगर आप जिस पोस्ट में प्रेफरेंस भरे हो उसमें आपसे ज़्यादा नंबर वाला कोई अप्लाई नहीं किया है तो आपका उस पोस्ट में सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन अगर उस पोस्ट में ही आपसे ज़्यादा नंबर वाला कोई अप्लाई किया है तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये, ये सब मैटर नहीं करता है दोस्तों, मैटर करता है कि आप जिस पोस्ट पर अप्लाई किए हो उस पोस्ट पर कौन सी नंबर वाला कैंडिडेट अप्लाई किया है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये cutoff लिस्ट है GDS Cycle 5 का और ये नॉट official, मतलब कि ये official नहीं है। तो दोस्तों अगर आप ur है तो आप मान के चलिए कि अगर आपका 94 या 95 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स है तो आपका सिलेक्शन हो, होने का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो ऐसा हुआ था कि GDS Cycle 4 में 100 परसेंट वाला कैंडिडेट भी दिखा देखने को मिला था, लेकिन वो लोग बाद में जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय रिजेक्टेड हो गए थे। और अगर आप OBC से है तो आप मान के चलिए कि अगर आपका मार्क्स 92 से 93 परसेंट का ज़्यादा है तो आपका सिलेक्शन होगा। ऐसा भी हो सकता है कि OBC का सिलेक्शन 96, 97 पर भी हो रहा है और ये आप शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का लिस्ट में भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये था GDS Cycle 5 recruitment में कट ऑफ कितना जाना जाने वाला है उसका रिपोर्ट। अगर आपका टेंथ में नंबर ज़्यादा है और आप OBC, SC, ST और ur ये सब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप इधर से देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका सिलेक्शन होने का चांस कितना है। तो दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक। हम तो ये चाहते हैं कि आप सबका सिलेक्शन हो जाए, आप सब लोग नौकरी करें। तो दोस्तों, गुड लक। और इस विषय में अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो तो वीडियो का कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, आपका हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। और कमेंट में आप ये मेंशन कीजिए कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका टेंथ में मार्क्स क्या है, तो हम बता सकते हैं कि आपका GDS Cycle 5 में सिलेक्शन होने का चांस कितना ज़्यादा है। तो दोस्तों, धन्यवाद।
तो दोस्तों, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे और भी ढेर सारे खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।